नमस्कार, मैं हूँ मृत्युंजय कुमार झा और अगले आधे घंटे के दौरान आप हमसे Commodity market से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल पूछ सकते हैं और जान सकते हैं कि आपके लिए बाजार में कमाई के मौके कहां पर होने वाले हैं। हमारा टोल फ्री नंबर है one eight double zero one eight zero three five four five. साथ ही आप zero one two zero four two five eight two three seven पर भी अपना सवाल पूछ सकते हैं। और आज आपके सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ अनुज गुप्ता हैं एंजल कमोडिटी के, और साथ ही हमारे साथ जयप्रकाश गुप्ता हैं मनीलिशियस के मुंबई से। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। शुरुआत करते हैं बम्पर कॉल से, जहां पर आपको सबसे ज़्यादा मुनाफा इंट्राडे में आज के कारोबार में मिल सकता है, ये हम आपको बताने जा रहे हैं। और आज की पहली बम्पर कॉल है gold एंजल कमोडिटी की, जहां पर अट्ठाईस सात सौ के स्तर पर बिकवाली की सलाह है। अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ रुपये का टारगेट होगा और अट्ठाईस हज़ार आठ सौ पचास के स्तर पर आप स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड कर सकते हैं। दूसरी महत्वपूर्ण कॉल जहां पर आपको कमाई होने वाला है, आ, Crude, Crude में 2950 के भाव पर बिकवाली की सलाह है, 2850 का टारगेट होगा और 3000 के भाव पर आप स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड कर सकते हैं। और तीसरी महत्वपूर्ण कॉल जहां पर आप कमाई कर सकते हैं, मुनाफा कमा सकते हैं, कॉपर तीन सौ छियासठ के भाव पर बाइंग की सलाह है, तीन सौ तिहत्तर का टारगेट होगा और तीन सौ चौंसठ के स्तर पर आप स्टॉप लॉस लगाएं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण कॉल है जहां पर आप कमाई कर सकते हैं। मार्केट में ट्रेड करिए लेकिन स्टॉप लॉस ज़रूर लगाइए। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब सबसे पहले बात करते हैं gold और सिल्वर की, जहां पर दबाव का माहौल बना हुआ है। मेरा पहला सवाल अनुज गुप्ता आपसे ये होगा कि क्या आज शाम के कारोबार में आपको लगता है कि सोने और चांदी की कीमतों में गिरावट और बढ़ने वाली है?
मृत्युंजय गुड इवनिंग। बिल्कुल <clears throat> अगर हम देखें तो gold में पिछले दो हफ्ते से कंटिन्यूस एक नेगेटिव ट्रेंड बना है और साथ में हमने देखा है कि यूएस में इंटरेस्ट रेट बढ़ चुके हैं, तो एक सेलिंग प्रेशर gold में देखने को मिला है। हमें लगता है कि आज भी gold में एक बिकवाली का माहौल रहेगा। हालांकि कोई मेजर इंपॉर्टेंट डेटा नहीं है, मगर उसके बावजूद भी अगर हम देखें तो ट्रेंड जो है वो डाउन साइड का है। हमें लगता है कि नीचे gold कॉमेक्स में करीबन 1245 डॉलर तक और MCX में करीबन अट्ठाईस हज़ार चार सौ रुपये तक के लेवल gold में देखने को मिल सकते हैं। और अगर सिल्वर को देखें तो हमें लगता है कि सिल्वर में नीचे करीबन थर्टी एट थाउजेंड तक के लेवल दिखा सकती है।
ओके जयप्रकाश गुप्ता, आपका व्यू क्या होगा बुलियन मार्केट को लेकर? आज शाम के कारोबार में आप किस तरह का ट्रेड देख रहे हैं?
जी गुड इवनिंग मृत्युंजय जी। देखिए, जहाँ तक gold की बात है, मुझे लगता है यहाँ पे डाउन ट्रेंड आगे कायम रह सकता है। लास्ट वीक फेड के बैठक से पहले एक बार जो एक्सपेक्टेड था 1290 डॉलर तक का लेवल दिखा था, जो MCX में करीब उनतीस हज़ार सौ रुपये तक का लेवल था। अब उसके बाद मुझे लगता है यहाँ पे सेलिंग प्रेशर बढ़ सकता है, 1242 डॉलर तक का लेवल पॉसिबल है।
जो घरेलू मार्केट में करीब अट्ठाईस तीन सौ चार सौ का लेवल हो सकता है। जहाँ तक चांदी की बात है, मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा डाउन साइड नज़र नहीं आ रहा है। मौजूदा लेवल्स पे मैं बाई की सलाह दूँगा रादर चांदी में, क्योंकि fundamentals base metal plus industrial metals के मजबूत हैं, तो चांदी को इसका सीधा सीधा फ़ायदा होता हुआ नज़र आ रहा है। हालाँकि जो दायरा है वो थोड़ा सा लिमिटेड रहेगा, अड़तीस हज़ार एक सौ से अड़तीस हज़ार सात सौ का दायरा है, तो मेरे ख्याल से बाई ऑन डिप्स की रणनीति रखें।
ओके, तो आप कह रहे हैं बाइंग ऑन डिप्स की रणनीति बनाना बेहतर रहेगा, इस पर आप नज़र रखिए। gold और सिल्वर पर आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अब कच्चे तेल की। Crude की अगर बात करें तो Crude का मार्केट शुरुआती कारोबार में दबाव में था, उसके बाद बाजार ने रिकवरी की कोशिश की है, लेकिन मार्केट कहीं ना कहीं अभी भी बहुत ज़्यादा तेज़ी के मूड में नहीं दिख रहा है। आपका व्यू Crude के ऊपर क्या होगा अनुज?
और देखिए, Crude में अगर हम ओवरऑल देखें तो जो ट्रेंड है वो डाउन का है। हमने देखा है कि जो सप्लाई साइड है वो बढ़ती हुई दिखाई दी है। हालाँकि भाव अभी भी पैंतालीस डॉलर के नीचे हैं। मुझे लगता है कि अभी भी जो अंडरटोन है Crude की वो नेगेटिव रहेगी। तो यहाँ पर हमें लगता है कि बिकवाली करके चलना चाहिए और हमें लगता है कि नीचे करीबन 2850 तक के लेवल जुलाई कॉन्ट्रैक्ट में देखने को मिल सकते हैं। मीन्स अगर हम नाइमेक्स की बात करें तो करीबन 43.50 तक के लेवल Crude में देखने को मिल सकते हैं। तो ओवरऑल ट्रेंड डाउन है, बिकवाली करके चल, चला जा सकता है।
ओके, चलिए हमारे साथ अब कॉलर जुड़े हैं, सुनील हैं महाराष्ट्र से। पूछिए सुनील। सुनील, आपको आवाज़ आ रही है? लगता है सुनील तक आवाज़ नहीं पहुँच पा रही है, लेकिन सोयाबीन के ऊपर इनका सवाल था, सोयाबीन पर क्या भी होगा? आज तेज़ी का माहौल बनता हुआ दिखा है सोयाबीन वायदा में। अनुज, क्या आगे भी ये रैली अभी आपको कंटिन्यू दिख रही है?
देखिए, सोयाबीन में हमने डेफिनेटली लोअर लेवल से बाउंस बैक होते हुए देखा है, मगर अगर हम देखें तो कंटिन्यूस इन्हीं रेंज के आसपास मार्केट कंसोलिडेट फेस में चल रहा है। और अगर हम देखें तो यहाँ कुछ वॉल्यूम्स कम होते हुए दिखाई दिए, तो कहीं ना कहीं हमें लगता है कि मार्केट में एक छोटा सा प्रॉफिट बुकिंग दोबारा यहाँ पर देखने को मिल सकता है, क्योंकि अगर हम घरेलू और इंटरनेशनल लेवल पर देखें तो जो प्रोडक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा है और हमने देखा है कि उसकी वजह से कंटिन्यूस एक सेलिंग प्रेशर आता हुआ दिखाई दिया है। तो हमें लगता है कि भावों में यहाँ पर कुछ बिकवाली देखने को मिल सकती है। हो सकता है कि नीचे भाव करीबन अगेन अट्ठाईस सौ रुपये तक देखने को मिल सकते हैं।
ओके, 2800 का लेवल आप कह रहे हैं कि यहाँ पर देखने को मिल सकता है, इस पर आप नज़र बनाएँ। आज करीब सवा फीसदी की मजबूती यहाँ पर सोयाबीन वायदा में देखने को मिली है। पैंतीस रुपये मार्केट ऊपर है, 2835 का लेवल दिखा है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं मेटल की। बेस मेटल में आज शाम के लिए आप किस तरह की हलचल देख पा रहे हैं जयप्रकाश गुप्ता?
देखिए, बेस मेटल्स में आज जो चाइना से सुबह नंबर निकल के आए वो भी उम्मीद से बेहतर हैं। तो एक जो ऑलरेडी यहाँ पे एक बुलिश मोमेंटम है बेस मेटल्स में, उसको और एक सहारा मिला है। सारे बेस मेटल कॉम्प्लेक्स में एक तेज़ी देखी जा रही है। अगर आज ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से बात करें तो कॉपर और एल्यूमिनियम मुझे लग रहा है कि यहाँ पे उसमें और तेज़ी देखने को मिल सकती है। कॉपर 373 तक और एल्यूमिनियम मौजूदा लेवल से भी बाई किया जा सकता है एक सौ उन्नीस पचास के स्टॉप लॉस से। 123 उसके बाद 125 तक का टारगेट इसमें पॉसिबल है।
ओके, ठीक है। अगले कॉलर हमारे साथ मोहित हैं ग्वालियर से। पूछिए मोहित।
नमस्ते सर।
जी पूछिए।
जी जी हल्दी पर पूछना था हल्दी रखी है पिचासी रुपए किलो की। दो साल हो गए हैं अभी क्या करें? आगे रेट मिल जाएँगे या फिर निकाल दें? पिचासी रुपए के भाव की है।
क्या आउटलुक है आपका टर्मरिक को लेकर अनुज?
देखिए, अभी रिसेंटली हमने टर्मरिक में एक अच्छा एक अपसाइड मोमेंटम देखा है। करीबन हमने देखा कि भावों ने छः हज़ार के लेवल को टेस्ट किया है। हमें लगता है कि अभी जो लेवल्स हैं वो रेजिस्टेंस जोन पर आए आते हुए दिखाई दिए हैं। कहीं ना कहीं माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में पैदावार अच्छी हो सकती है और भावों में अगेन गिरावट का माहौल देखने को मिल सकता है। तो हमारी सलाह है कि एक बार यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, मीन्स एक बार यहाँ से एग्जिट कर सकते हैं। नीचे अगेन भाव मिलते हैं करीबन पाँच हज़ार के आसपास, तो वहाँ पर दोबारा से Buy इनिशिएट की जा सकती है, मगर अभी हमें लगता है कि एक बार एग्जिट कर लेना चाहिए।
ओके, तो आप कह रहे हैं कि एक बार एग्जिट करना यहाँ पर बेहतर रहेगा। आज तीन परसेंट की तेज़ी के साथ ये काउंटर बंद हुआ है फाइव नाइन फाइव फोर के लेवल पे। नेचुरल गैस में भी आज हलचल दिखी है जयप्रकाश, क्या इस काउंटर में कुछ आपको ट्रेडिंग पोटेंशियल दिख रहा है अभी?
देखिए, काफ़ी गिरावट है। थर्सडे के जो इन्वेंट्री डेटा है उसके बाद एक उछाल देखने को मिला था 198 तक का, लेकिन फिर यहाँ पे फंडामेंटल्स हावी होते नज़र आ रहे हैं। बट 184, 83 तक लेवल पॉसिबल है। वहाँ पे हो सकता है एक टेक्निकल पुल बैक दिखने को मिले, फिर से प्राइसेस 194, 95 दिखे। मौजूदा लेवल्स पे तो मुझे लगता है अभी सेलिंग प्रेशर ही है। 184 के आसपास आए तो 181 के स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस से एक बार जस्ट टेक्निकल पुल बैक के लिए Buy किया जा सकता है।
ओके, ठीक है, तो इस पर आप नज़र रखिए। एग्री मार्केट में अगर ग्वार को देखें तो ग्वार के ऊपर अनुज अब आपका व्यू क्या बन रहा है? क्या आगे कुछ आप गिरावट की संभावना देख रहे हैं इस काउंटर में?
देखिए, ग्वार में हमने पिछले अगर हम देखें तो तीन चार दिनों में काफ़ी हमने एक अपसाइड मोमेंटम देखा था, मगर अगर हम पिछले दो दिन को देखें, लास्ट फ्राइडे और आज को देखें, तो मार्केट नेगेटिव टेरिटरी में बंद होता हुआ दिखाई दिया है। और यहाँ पर अगर देखें तो कहीं ना कहीं Sell ऑन राइज देखने को मिला है।
हम्म।
हमें लगता है कि आने वाले दिनों में ग्वार और ग्वार सीड और ग्वारगम में कुछ बिकवाली देखने को मिल सकती है। अगर हम नीचे टारगेट को देखें तो हमें लगता है कि नीचे करीबन तैंतीस सौ रुपये तक ग्वार सीड जुलाई कॉन्ट्रैक्ट में लेवल देखने को मिल सकते हैं और ग्वारगम में नीचे करीबन सात हज़ार दो सौ रुपये तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। तो दोनों ही काउंटर में हमें लगता है कि बिकवाली करके ट्रेड कर सकते हैं।
ठीक है, ठीक है। अगले कॉलर हमारे साथ नवीन हैं राजस्थान से, पूछिए नवीन। नवीन, आपको आवाज़ आ रही है?
जी मैं पूजा बोल रही हूँ।
जी जी पूजा बताएँ,
जी gold और निकल में क्या लग रहा है? निकल और gold में पूछना है।
gold और निकिल के ऊपर क्या व्यू है आपका? अगर यहाँ पर ट्रेड करना हो जयप्रकाश तो बिल्कुल करंट रेट के आसपास किस तरह का ट्रेड करना बेहतर रहेगा?
I think zinc sorry nickel में आप Buy करके चल सकती हैं फाइव नाइन्टी के टारगेट के लिए। स्टॉप लॉस ज़रूर लगाएं 565 का। जहाँ तक gold की बात है, सेलिंग प्रेशर और बढ़ सकता है, थोड़ा सा वेट करें, अट्ठाईस सात सौ के आसपास आप बेच के चल सकते हैं। अट्ठाईस आठ सौ चालीस का स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखिए, अट्ठाईस चार सौ का टारगेट।
ओके, ठीक है, तो इस पर आप नज़र रखिए। इसके अलावा जीरे के ऊपर आपका व्यू क्या होगा अनुज? आज जीरे में भी एक तेज़ी की, की कोशिश मार्केट ने की थी, क्या यहाँ पर कोई बड़ी रैली अभी आपको सामने दिख रही है?
देखिए, जीरे के अंदर डेफिनेटली जो निर्यात मांग है वो बनती हुई दिखाई दी और हमने देखा है कि नाइनटीन थाउजेंड के आसपास भाव आते हुए दिखाई दिए हैं और इवन अगर हम देखें तो आज उन्नीस हज़ार के ऊपर के लेवल भी टेस्ट किया था, बट अगर हम देखें तो क्लोजिंग उन्नीस हज़ार के नीचे क्लोज किया है, तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि इस लेवल पर एक बार प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिले। मगर फिलहाल जो ट्रेंड पॉजिटिव है तो मुझे लगता है कि थोड़ा वेट करें, भाव अगर नीचे मिलते हैं करीबन अठारह सात सौ के आसपास तो वहाँ से Buy इनिशिएट कर सकते हैं। हमें लगता है कि अगेन उन्नीस हज़ार तीन सौ, उन्नीस हज़ार चार सौ तक के लेवल देखने को मिलेंगे, तो Buy ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी जीरे में यूज़ कर सकते हैं।
ओके, ठीक है, वक्त एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद भी सवाल जवाब जारी है। अगर आपके पास भी सवाल है और आप जानना चाहते हैं कि आपके लिए कहां पर कमाई के मौके होने वाले हैं तो आप कॉल करिए। हमारा टोल फ्री नंबर है one eight double zero one eight zero three five four five. साथ ही आप zero one two zero four two five eight two three seven पर भी अपना सवाल पूछ सकते हैं।